Hello friends, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. आज की वीडियो में मैं आपके साथ होलिका दहन की, होली का पूजा की विधि शेयर करने वाली हूँ कि होली के दिन हमें पूजा कैसे करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दिन में कोई अच्छा समय देखकर जो भी आपने बड़कुल्लों की माला बनाई हो उनकी हमें पूजा करनी होती है। अगर आप लोगों के यहाँ बड़कुल्ले बनाने का रिवाज नहीं है तो ये स्टेप आप स्किप कर सकते हैं, पर आप जो गोबर के उपले होते हैं उनको तो चढ़ाया ही जाता है सबके यहाँ, तो सेम प्रोसीजर से उनकी भी पूजा करी जा सकती है। ये देखिए, हमारे यहाँ इस प्रकार से होला होलिका बनाए जाते हैं, तो उन सभी को मैं तिलक करूँगी, नारियल पर भी तिलक करूँगी। ये सब किस प्रकार से बनाना है, इनकी पूजा कैसे करनी है, उन सब के वीडियो भी मेरे चैनल पे डले हुए हैं, सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो ये देखिए, कुछ इस प्रकार से हम सभी पर रोली का यानी कुमकुम का तिलक करेंगे, चावल अर्पित करेंगे। इन्हें हमने चिरच तो पहले ही लिया था सभी को, बस इस समय मैं आपको पूजा विधि बता रही हूँ कि होली के दिन हमें किस प्रकार से पूजा करनी है। रोली अर्पित करने के बाद हम चावल चढ़ाएंगे, मूंग चढ़ाएंगे, प्रणाम करेंगे, छोटा सा एक मोली का टुकड़ा भी अर्पित करेंगे, फूल अर्पित करेंगे। ये मालाएं कौन-कौन सी हमें लेनी है इसका वीडियो भी मैंने बनाया हुआ है, उसका लिंक भी मैं आपको दे दूंगी ताकि आपको आसानी हो जाए कौन-कौन सी माला बनानी है ये आपको पता चल जाए। इसके बाद हम गुलाल अर्पित करेंगे, जिमाएंगे। मैंने हलवा लिया है, आप कुछ भी ले सकते हैं। फूल हो तो फूल भी चढ़ाएं, धूप अगरबत्ती दिखाएं, दीपक दिखाएं। और इसके बाद सभी घर वाले मिलकर इन बड़कुल्लों की आपको चार परिक्रमा करनी होती है, चार फेरी करनी होती है। तो चार फेरी कर लें सभी इनकी। अब आपको होली की पूजा कैसे करनी है ये मैं आपको बताऊंगी। तो होली को सबसे पहले जल का छींटा दें, दूध का छींटा दें। ये होली घर पर कैसे बनानी है इसका वीडियो भी डला हुआ है। अब आपको ज़मीन जो भी होगी उस पर थोड़ा सा पानी डालकर आप उस पर आटे और हल्दी से चौक ज़रूर बनाएं। होली की पूजा में मतलब ये बनाने की बहुत इम्पोर्टेंस होती है, ये बनाना कंपलसरी ही होता है। आप जल ज़्यादा ना गिराएं और स्पेशली जब जो फर्श है अगर वो कच्ची मिट्टी का है या स्लिपरी है फर्श का है तो उस पर तो आप ज़्यादा पानी बिल्कुल ना डालें क्योंकि लोगों के फिसलने का डर होता है। अब थोड़ी सी रोली हाथ पे लेकर हम उससे हमारी होलिका माई को तीन या पाँच बार छींटा देंगे रोली अर्पित करने के लिए। अगर आपकी होलिका छोटी हो तो आप उन पर भी अर्पित करते हैं और ख़ुद को भी टीका लगाएं। ये ठंडी होली की पूजा मोस्टली लेडीज़ ही करती हैं सबके घर पर, गर्म होली की पूजा में जेंट्स भी जाते हैं। अब मूंग चावल मैं अर्पित कर रही हूँ, मेहंदी भी होलिका माई को अर्पित करेंगे। कई लोग रोली का टीका नहीं करते हैं, हल्दी का ही सिर्फ करते हैं, तो आपके यहाँ जैसा हो वैसे करें। फिर हमारे यहाँ मूंग चावल ज़रूर से चढ़ाए जाते हैं, तो मूंग चावल चढ़ाएंगे। ये देखिए जैसा मैंने बताया, अगर आप लोगों के यहाँ हल्दी का तिलक करते हो तो हल्दी का तिलक करें। फिर गुलाल अर्पित करेंगे। गुलाल आप ज़रूर से अर्पित करें होलिका माई पर, क्योंकि होली रंगों का त्यौहार है। इसके बाद फूल हो तो फूल भी ज़रूर से चढ़ाएं। अब प्रसाद के रूप में मैं गुड़ रख रही हूँ। ये सारी हवन सामग्री अगर आप जलती हुई होली पर नहीं आने वाले हैं तो अभी आप अर्पित कर सकते हैं। अगर जब होली प्रज्वलित होगी तब भी आप आएंगे तो आपको अभी अभी चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। सामग्री का भी टोटल वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। अब ये देखिए, कच्चे सूत और मोली दोनों को एक साथ लेकर हम माता की परिक्रमा करते हैं होलिका माई की। आप अपनी इच्छा के हिसाब से पाँच, सात, ग्यारह जितनी करना चाहें उतनी कर सकते हैं। मिनिमम पाँच तो आप ज़रूर से करें। मोली और ये जो कच्चा सूत होता है, इन दोनों के साथ ही परिक्रमा करी जाती है। ये कच्चा सूत और मोली दोनों ही आपको तोड़ने नहीं है, तो आप अपने घर से ही उतनी ही लेकर जाएं जितने में आपकी होलिका माई पर आप पाँच, मिनिमम पाँच फेरी तो दे ही दें, और आप वहाँ पर रख के आ जाएं बचा हुआ। इससे धागे को वहाँ पर लपेटने के बाद तोड़ते नहीं हैं। इसके बाद हलवा पूड़ी का या जो भी प्रसाद आप लाए हो वो प्रसाद आप होलिका माई को अर्पित करें। अगर बहुत बड़ी होली है तो आप वहाँ से ही नॉर्मल चढ़ा सकते हैं सेम प्रोसीजर से। इसके बाद हम होलिका माई को धूप अर्पित करेंगे, धूप दिखाएंगे। धूप दिखाने के बाद हम होलिका माई को दीपक भी चास कर वहीं पर रख कर आएंगे। कई लोग सिर्फ ठंडी होली की पूजा करते हैं, तो आप ऐसे ही पूजा करें और जो सामान मैं गर्म होली में चढ़ाऊंगी वो सारा सामान भी आप अभी चढ़ा सकते हैं। अब धरती माता पर जो चौक पूरा था उस पर भी रोली, चावल, गुलाल सब चढ़ाएंगे। एक तरीके से ये हम धरती माता का भी पूजन करते हैं, क्योंकि आज होलिका दहन के दिन धरती माता इतना ताप सहेंगी तो उनकी भी हम पूजा करेंगे। ये देखिए जो जो होलिका माता पे चढ़ाया है सब यहाँ पर अर्पित कर कर हमारा जो दीपक है वो हम यहीं पर चासेंगे। होलिका माई को भी दीपक दिखाएंगे, धरती माता को भी प्रणाम करेंगे और हमारा दीपक प्रज्वलित करेंगे। गेहूं की जो बालियां होती हैं, चने होते हैं, बड़कुल्ले होते हैं, वो आप इस समय भी चढ़ाकर आ सकते हैं। नारियल वो सब जो मैं जलती हुई होली में चढ़ाऊंगी, पर हमारे यहाँ जैसे होती है वो मैं आपको बता रही हूँ। किसी कभी कभी क्या होता है, जब तक हम पहुँचे तब तक होलिका दहन हो जाता है, तो कोई बात नहीं, आप उसके बाद सारा सामान अर्पित कर सकते हैं। तो ये देखिए, इसके बाद अगर आपके यहाँ ठंडी होली की परिक्रमा करते हो, मतलब अगर गर्म होली की पूजा में आप नहीं आ रहे हो तो आप ठंडी होली की ही परिक्रमा कर लें, और अगर गर्म होली पर आ रहे हो तो गर्म होली की परिक्रमा करें।
तो ये देखिए होलिका दहन अगर आप घर पर कर रहे हैं तो घर पर होली प्रज्वलित करें। जो भी घर के जेंट्स होंगे वो होली प्रज्वलित करेंगे। और अगर आप बाहर पूजन, पूजने जा रहे हैं तो फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। होलिका दहन अपने आप जो जिन्होंने भी होली बिठाई होगी वो कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा होलिका दहन शुरू हो गया है। अब होलिका दहन के समय आपको कैसे पूजा करनी है वो मैं आपको बता रही हूँ। ये जो बीच का डंडा है, अगर आपने घर पर होली बनाई है ये पहले आप निकाल दें। अगर आपने नहीं बनाई है तो, तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, वो करने की आपको ज़रूरत नहीं है। फिर जो बड़कुल्ले की माला है ये घर के जेंट्स ही अर्पित करेंगे और बाकी ये जो पूजा है ये लेडीज़ को करनी है। अब जल में कच्चा दूध मिलाकर या नॉर्मल दूध मिलाकर आपको होलिका माई की फेरी लेनी है। थोड़ा सा आप जल का छींटा होलिका माई पर भी दें और बाकी जल से आपको ऐसे घूम घूम कर फेरी करनी होती है। जैसा मैंने आपको बताया मिनिमम पाँच तो आप करें ही। इसके बाद दूर से ही माता को रोली का छींटा दें। रोली के बाद आप चावल अर्पित करें, गुलाल अर्पित करें। अगर आप ठंडी होली की पूजा करके आए हैं तो भी आपको ये सब वापस करना है। प्रसाद के रूप में मैंने गुड़ चढ़ाया है। अब हमारे यहाँ अगले दिन डोरा लिया जाता है, तो ये हल्दी की गांठ और वो जो कच्चा सूत था ये हम होलिका माई को ताप को ऐसे दिखा देंगे। इसे जल दिखाना बोलते हैं। अगर आपके यहाँ डोरा नहीं लिया जाता तो आपको ये करने की कोई ज़रूरत नहीं है। पहले एक डोरा तो हमें बांधना ही है, उसके बाद ये दूसरा डोरा हमें घर पे लेकर आना होता है। फिर हमने नारियल अर्पित कर दिया, खीर पूड़ी का प्रसाद अर्पित कर दें, जो ये हवन सामग्री है वही वो भी अर्पित कर दें। अगर आपको लग रहा है कि होली बहुत बड़ी जलने वाली है तो आप ठंडी होली में ही हवन सामग्री अर्पित करके आ सकते हैं। फिर ये जो गेहूं की और चनों की बालियां लेते हैं, इन्हें होलिका के ताप में इस प्रकार से सेका जाता है और सबको प्रसाद के रूप में बांटा जाता है। तो आप होलिका अगर बड़ी हो तो भी आप थोड़ा दूर से इसमें आप नीम की डंडी बांध सकते हैं या गन्ना बांध सकते हैं, ताकि दूर से आप आराम से सेक सकें, क्योंकि बड़ी होली में पास से करना पॉसिबल नहीं हो पाता है। कोई भी शुभ पेड़ की आप टहनी बांध लें या फिर गन्ना बांध लें। पापड़ भी सेका जाता है हमारे यहाँ। कहते हैं ये सब खाने से रोगों में कटौती होती है, आप, आपका आरोग्य शुद्ध अच्छा रहता है, घर में सब स्वस्थ रहते हैं। इसके बाद जो घर की लेडीज़ होंगी वो ऐसे सात बार होलिका माई के सामने जल अर्पित करेंगी अग्नि को शांत करने के लिए कि अग्नि देवता आप शांत हो जाएं। इस प्रकार से आपका जो होली का पूजन है वो कंप्लीट हो जाएगा। अब आपको क्या करना होता है, ये जो होली की थोड़ी सी अग्नि होती है ये अपने घर पर लानी होती है। तो आप ऐसी कोई झर ले लें, झर में भी आप गन्ना या फिर जो कोई भी पेड़ की डंडी हो वो बांध सकते हैं ताकि आपको ये लेने में प्रॉब्लम ना हो। अगर होलिका बहुत बड़ी है तो आप रिस्क ना लें, कोई बात नहीं, आप अपने घर पर ना लाएं। घर पर एक उपला अलग से भी आप प्रज्वलित कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर छोटी होली है ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी आपको लाने में तो।
आप अपने घर में सब्जियों का धूप
अब जैसा मैंने आपको बताया वो अग्नि आपको घर पे लानी होती है, ना ला पाए तो आप घर पर छोटा सा हवन कर लें।
रख दो नीचे मंदिर के आगे रख दो।
वो अग्नि आपको अपने पूरे घर में दिखानी है। अगर वहाँ पर ज़्यादा ताप होने की वजह से आप पापड़ नहीं सेक पाए हो तो घर पर जो अग्नि लाए हैं उसमें आप पापड़ सेक सकते हैं।
देखना है।
ये जो हमारी होलिका की राख घर पर बनेगी इसे आप अपने घर में भी रख सकते हैं। कहते हैं ये बहुत शुभ होती है और अगर कभी कोई बीमार हो तो आप उन्हें ये लगा सकते हैं।
रख दे इसी में हाँ। हरा चना भी पड़ा होगा देख।
अगर वहाँ पर गेहूं नहीं भून भून पाए हो तो घर पर लाकर गेहूं भी भून सकते हैं।
ये धुआं भी भगवान को दिखा।
और इसमें थोड़ा सा आप लोबान हो तो लोबान ज़रूर से डालें और अपने घर के मंदिर में, पूरे घर में आप इससे आरती करें, हवन मतलब सारे घर में आप ये धुनी दिखा दें, ये बहुत शुभ होता है।
के पास चले क्या बाहर के रूम में? पॉज कर दो।
और आप होलिका माता से प्रार्थना करें कि वो आपके संकट कम करें, सभी को स्वस्थ रखें और आपका जीवन खुशहाली से भर दें। इस प्रकार से आपकी जो होली की संपूर्ण दिन की पूजा है वो कंप्लीट हो जाएगी। जो सारा हमने सेक कर सामान लाए हैं इसे आप सब परिवार वालों में बांट दें। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। मेरे चैनल Sai khushi Creations को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। ऐसे और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। Thank you very much for watching. Please like, share and subscribe. Thank you.